बादिला का नईया मेरा काली कमली वाला किसी ये काला यश्रो मती मैं जैश्री किष्णा दोस्तों हम सब बेहनों और सक्यों का गुरूप पहुँच चुका है मतुरा और हम दस जनों का गुरूप है जिसके लिए हमने ले रखा है मत्रा घुनने के लिए पैकेज तो हम आप पहुँच चुके हैं जहां पर उन्होंने हमारे रहने की वेवस्ता कर रखी है और वही हमें रेलवे स्टेशन से भी ले आए हैं गाड़ी में तो देखते हैं यहां पर कैसी वेवस्ता कर रखी है साफ सुत्रा तो लग रहा है तो थोड़े से ठकान दूर करने के लिए पहले हम चाई पी लेते हैं तो इनका यह कैंटीन है तो यहां पर हमें सुभे का नास्ता और रात का डीनर मिलेगा अब हम पहुँझे हैं अपने रूम में तो रूम भी देख लेते हैं तो रूम भी काफी बड़ा और अच्छा लग रहा है साफ सुत्रा और इसमें एक डबल बैड और एक सिंगल बैड भी है और यह हमारा पैकेज में ही है तो इसका प्राइज हमें नहीं मालूम है और हमें अब तयार भी होना है और हमें ले जाएंगे आज गोकुल धाम तो गोकुल की गल्यों में घुमने चलना है तो थोड़ा सा रेस्ट करके तयार होते हैं हुआ हम चलें हैं गोखुल धाम चलो पतली बनली गलियों से हुते हुए अई पर्वाइट के अगया है गाइट जो हमें अच्छे से संजाएंगे भी और खूमाएंगे भी ये इसा नहीं समझना मैं आशा रहा हूँ बागवत में एक हो गुपुई में आके दो बसता है। यहां पर आसपास देखने पर ये पुराना गाउंसा हिर्णा मैं आएची चोड़ी करके उसके बाद में एशूदा की घर में वगवान को शेफाद करें। यहां पर काफी सारी गुकुल में काफी सारी गौशाला भी हैं। तो यहां पर चोटी चोटी दुकाने हैं। जहां पर काना जी की मूर्तियां और कपड़े भी मिल रहे हैं। जादा दुकाने तो नहीं है और यहां पर जादा तर हमें दुकानों में दिख रहा है दूद, दही, लसी और मिठाईयों में पेडा जो यहां का फेमस है हर दुकान में यही दिख रहा है और काफी फ्रेश और काफी अच्छा भी है और पहुँच चुके हैं हम नंद ये शोदा भवन में चलो और मंदिर के अंदर हमें एक विसाल पेड दिखा जहां पर काफी चुनिया बांदी भी थी और यहां पर दिखा वा था मनोकामना पूरी करने वाला पेड़ अक्सरा मंदिरों में देखते हैं कि ऐसे पेड होते हैं तो लोग चुनिया बांदेते हैं इसमें मनोकामना अपनी बोल कर तो पूरी भी हो जाती हैं लोगों की अंदर मंदिर में बहुती सुन्दर सुन्दर पेंटिंग दिवालों में बना रखी हैं और यह है नंदर जी का घर जहां पर काना जी को वो लाए थे छोटे से टोकरी में लेके तो बहुती सुन्दर लगाए लगाए है बहुती कलर्फुल सा लगए है घर भषी आनद आरा है यहां पर और यहां पर काना जी की लिलाए बना रखी हैं और यहां पर देखिए यह हैं नंद जी और यशोदा जी और काना जी बीच में मिट्टी खाते हुए दिखाए गए गये हैं और यहां पर दिखाया है काना जी को मट्की फोड़ते हुए और उनके दोस्त उनके साथ में हैं माखन चुराते हुए यहां पर पेंटिंग में काना जी उठा रहे हैं को वर्धन परवत को और यहां पर दिखाया गया है पूतना जी जिन्होंने मोहनी रूप धारण करके काना जी को अपना दूद पिलाया था और काना जी ने उन्हें मौक्ष पिलान किया था तो यहां पर उनको दर्शाया गया है अपर मंदिर में बैट के ही दर्शन करते हैं और हमें एक कमरे में बेठा दिया गया है अपनी बारी का इंतजार करने के लिए और यहां बैटते वे हमने भी अपने शुरू कर दिये हैं भजन कि दन भजन कर दो शुरू सुष को इये बोरों आकशतव मेम शुरू सूंधर, लूति नमेदू अपनें मल ईवीन सुन्लों शुरू सूंधर दो सुन्लों आपनेंग 111 कामिप्रीण नड़िण सुन्हाय संतर्त भालां काली अंडी आजिया नाग में तु आया रादिला कनयया मेरा बोचो रादिला कनयया मेरा ताली कमली वाला तिसी ये काला याशो मती मै का रादा क्यों गोरी मैं क्यों काला, राना क्यों बोरी, मैं क्यों काला हाती गोड़ा पाल की, जैकन या लाल की नंद में आनंद वयो जैकन या लाल की हाती गोड़ा पाल की, जैकन या लाल की हाती गोड़ा पाल की, जैकन या लाल की हाती गोड़ा पाल की, जैकन या लाल की और जिस कमरे में हम बैठे हैं वहां चारों तरफ गोबर से स्वास्तिक बनाए हुए हैं और कहा जाता है कि यहां पर काना जी की छटी मनाई गई थी इस रूम में और यहां पर अब हम पहुंच चुके हैं में भवन में और यहां पर हमें दर्शन हो रहे हैं नंद जी के मैया यशोदा के और साथ में काना जी के बड़े भाई बलदेव के दाव जी के और काना जी छोटे से हैं और वो है सोरे के पालने में जुल रहे हैं क्योंकि यहां पर तो काना जी छोटे से हैं पापा पाईया चले क्रिश्टन तनया अनंदी भाई को बोलो ना पापा पाईया अजी के भहती सुन्दर दर्शन हुए और काना जी को हमने सोने के जूले में जुलाया है तो बहती अनंद आया T आफ यहादूरANA यलाकरां किस्नाराया यल्भास। पेवादू M बार किस्नाराब यल्भास्थ, आफ यल्भासत। प्रुटे रवाफनों लो धुस्काई तोन लंदे लंद नगरी में होके आगे हैं किहें हुआ हैं यहां पर बंगा है जाए निचा पीशा फिर तो मनेखें कि अधाल यह सब्सक्राविए तो देख फ़े हैं पृटिए ने तो की जाएं प्हुचा बेगी तो पिके तो देख भलें और देखो वावाँ वाँ तेस्टी है दस्टी पिने की बाद हमारी यात्रा आगे की ओर बढ़ जाती है और आप सभी लोगों को वीडियो देखने के लिए थैंक यू